वेलकम गाइस, कैसे हैं? आशा है अच्छे होंगे। साथियों, लास्ट वीडियो में हमने table ग्रुप के अंदर हमने table को बनाना सीखा था। table ग्रुप के अंदर एक ही ऑप्शन होता है, table काफ़ी बड़ा ऑप्शन था। अब हम table को एडवांस लेवल पे सीखेंगे, इसकी कुछ टिप्स और tricks जानेंगे जिससे कि हम अपने table के काम को और बेहतर बना सकें। तो इसको सीखने के लिए इस वीडियो में तक बने रहेगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं अपना YouTube channel Guruji computer course. तो चलिए सीख लेते हैं। तो देखो, यहाँ पे मैंने एक छोटी सी table ली है। इस table को हमने दो हिस्सों में डिवाइड कराना है। तो उस स्थिति में हमने क्या बताया था लास्ट वीडियो में, पूरी table को सीखने के लिए हमारा पहले वाला वीडियो देखें, हम उससे आगे शुरू कर रहे हैं, ठीक है ना। ये ध्यान रहे, हम यहाँ पे कंप्लीट table इंसर्ट करना वगैरह नहीं बता रहे हैं, ना उसकी शॉर्टकट वगैरह कुछ बता रहे हैं। तो ऊपर आई बटन पे जाएं और इससे पहले वाला वीडियो देखें, तब इसको कंटिन्यू करें। तब हमने आपको बताया था कि जहाँ से भी हमने table को स्प्लिट कराना है उतनी table हम सेलेक्ट कराएंगे और ऑल्ट शिफ्ट और डाउन एरो प्रेस करा देंगे। table का कुछ हिस्सा या table हमने वापस उसमें ज्वाइन करानी है तो अब हम alt shift up arrow press करा लेंगे। तो हम यहाँ पे सेलेक्ट करा के इस प्रकार से फिर स्प्लिट कराते हैं, तो उसमें हमारा समय लग रहा है, वो समय बचाना चाह रहे हैं हम और सीधा स्प्लिट करना चाह रहे हैं, तो हम यहीं पे कंट्रोल शिफ्ट और एंटर प्रेस करा देंगे, तब भी हमारी table जहाँ पे थी, जिस कर्सर पोजीशन जहाँ पे थी हमारी, वहाँ से table स्प्लिट हो जाएगी, ठीक है। ज्वाइन करवाने के लिए हमने वही तरीका यूज़ करना पड़ेगा। table को यूँ इस प्रकार से सेलेक्ट करेंगे और ऑल्ट शिफ्ट अप दबा देंगे। इसके अलावा हमने दो या दो से ज़्यादा सेल्स को merge कराना है। मान लीजिए इस table को मैं यहाँ से स्प्लिट करा देता हूँ पहले तो कंट्रोल शिफ्ट और एंटर, और अब हमने इन दोनों को merge कराना है, क्योंकि merge कराने के लिए देखो हम सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट हम विदाउट माउस के कर सकते हैं, लेकिन merge कराने के लिए हम तो फिर से यूँ माउस से यहाँ पे जाना पड़ेगा, merge कराएंगे, है ना। तब हम बगैर माउस के कैसे करेंगे, हमने जितने भी सेलेक्ट कराने हैं शिफ्ट के साथ ऐसे सेलेक्ट करा देंगे दो या तीन सेल, और अपने कीबोर्ड से प्रेस करेंगे ऑल्ट ए एम, तो देखो जितना हमने सेलेक्ट किया था वो सारा हमारा merge हो जाएगा। यहाँ पे वापस से अंडू करा देता हूँ कंट्रोल जेड। अब इस table को हम डिलीट ही करा देते हैं यहाँ से, हम इस table को नहीं रखना चाह रहे तो डिलीट करा देंगे। ये table हमारी इनफ है काम आगे सीखने के लिए। हमने डेटा एंटर कर लिया, हमारे पास कोई भी हार्ड कॉपी है, एक रजिस्टर है, वहाँ से डेटा हमने देख के एंटर कर दिया, फटाफट फटाफट एंटर कर लिया। लेकिन रिक्वायरमेंट क्या थी कि आपने डेटा यहाँ पे अल्फ़ाबेटिकली नेम वाइज यहाँ पे एंटर कराना था या मार्क वाइज एंटर कराना था कि भाई टॉप मार्क्स वाले बच्चे ऊपर आए, फिर उससे कम, उससे कम, उससे कम, यानी कि डीएसएंडिंग ऑर्डर में आपने मार्क्स यहाँ पे अप्लाई कराने थे। तब अगर उस प्रकार से हम एंट्री करते तो बहुत ज़्यादा समय लग जाता, उसमें हमने एक एक को अलग करना पड़ता है ना, देख देख करके एंट्री करनी पड़ती। तो हमने क्या करा, हमने सीधा ही एंट्री कर दिया। अब इसको हम जैसे मर्जी सॉर्ट करा सकते हैं। हमने इसको असेंडिंग ऑर्डर करना है या डी असेंडिंग ऑर्डर कराना है, इनको अल्फ़ाबेटिकल कराना है हमने ए टू जेड या जेड टू ए। तो जब भी हम यहाँ पे शॉर्ट करा रहे हैं उसके लिए देखो लास्ट में हमारे पास कोई रो ब्लैंक रो नहीं होनी चाहिए, राइट। तो इस रो को हम डिलीट कराएंगे पहले। तो ये हमारा कंप्लीट डेटा ऐसे होना चाहिए। पूरी table को सिलेक्ट करा लेंगे। और कुछ ऑप्शन जो हमारे छूट गए थे table लेआउट के अंदर, आप देख रहे हो डेटा का एक ऑप्शन मिल रहा है ग्रुप हमको। इस ग्रुप के अंदर चार ऑप्शन है, चारों ही बड़े मज़ेदार है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले शॉर्ट का आता है। शॉर्ट हमने कैसे कराना है, देखो यहाँ पे जैसे मैंने क्लिक किया है शॉर्ट पे तो कह रहा है शॉर्ट बाई सीरियल नंबर से। भाई सीरियल नंबर से शॉर्ट कराने की ज़रूरत नहीं है, तो हम जब मर्जी इनको डिलीट करा सकते हैं, फिर से अरेंज करा सकते हैं। नेम वाइज मतलब हमने ए टू जेड नाम वाइज इनको असेंड कराना है। पहले ए वाले बच्चे हैं, फिर बी, फिर सी, फिर डी। या डेट ऑफ बर्थ वाइज सबसे छोटे बच्चे ऊपर आए, फिर उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा, या फिर उल्टा करना है, मार्क्स वाइज करना है। टोटल, टोटल तो हमारे पास इसमें सभी का एक सिंगल ही टोटल है ना। तो जिस भी कॉलम से आप असेंडिंग डी असेंडिंग ऑर्डर करना चाह रहे हैं, सॉर्ट करना चाह रहे हैं, तो यहाँ से वो कॉलम चुन ले। मैं यहाँ से चुनता हूँ मार्क्स। मार्क्स में देखो ये नंबर दिखा रहा है, है ना, इसमें कह रहा है नंबर है। हम कोई भी कॉलम चुनेंगे उसकी फील्ड की जो फॉर्मेट है वो वहाँ पे दिखाएगा। डेट ऑफ बर्थ का चुनता हूँ तो ये कह रहा है इसमें डेट लिखी हुई है आपने, या फिर मैं नेम का चुनता हूँ, कह रहा है यहाँ पे टेक्स्ट लिखा हुआ है ना, इसको पता है कि उस कॉलम में क्या लिखा हुआ है। मैंने मार्क्स चुना तो यहाँ पे कह रहा है नंबर लिखा हुआ है। इसको हमने असेंडिंग करना है या डी असेंडिंग करना है। नंबर टॉप बच्चे ऊपर जाने चाहिए और लो बच्चे नीचे, देन डी असेंडिंग ऑर्डर क्लिक कराएंगे, बस हो गया काम और ओके करा देंगे। कैसे पता चला आपको ये एक्यूरेट हुए? देखो यहाँ पे सीरियल नंबर पे आ जाओ, ये जो एक नंबर जतिन ऊपर था है ना, सबसे ऊपर जतिन ही तो था, 320 नंबर थे। तो ये सिर्फ उसी कॉलम पे इफेक्ट नहीं डालेगा, ये पूरी रो के ऊपर इफेक्ट डालेगा, वो पूरी रो ही हमारी वहाँ से चेंज हो जाएगी। अगर चेंज नहीं होगी तो गड़बड़ हो जाएगी ना। पुष्पा के नंबर 422 है, पहले कुछ और थे फिर 422 हो जाएंगे, तो ऐसे नहीं होगा। या फिर हम इनको अल्फ़ाबेटिकली करें तो फिर से हम चले जाएंगे शॉर्ट पे और यहाँ से हम चुन लेते हैं नेम और इसको हम ए टू जेड करें असेंडिंग ऑर्डर। और ये चीज़ करते वक्त एक चीज़ आपने ध्यान रखनी है, इसके अंदर आपने हेडर रो को शामिल नहीं करना है, है ना। तो यहाँ से हम हेडर रो को चेक रखेंगे। यदि इसको आप अनचेक कर देते हो ना, नो हेडर रो कर देते हो, तो ये हेडर रो भी हमारी असेंडिंग या डी असेंडिंग में शामिल हो जाएगी। तो इसको शामिल नहीं करना है, ये हमारी हेडर ही रहेगी। क्लियर, ओके कर देंगे। देखो अब हमारे ए टू जेड हो गए, अर्जुन, विक्रम, गीता, हिमेश, जतिन, पुष्पा। ये ए से जेड की तरफ चलेगा। देखो पहले अर्जुन, पहले 422 वाला ऊपर था, अब पुष्पा पी सबसे बाद में आ रहा है अल्फ़ाबेट में, तो ये पुष्पा 5 नंबर पे जो 422 था अब सबसे नीचे आ रहा है। तो असेंडिंग और डी असेंडिंग क्लियर हो गया, समझ लोगे। अब इसके बाद आता है डेटा, हमारे पास कुछ ज़्यादा ही बड़ा डेटा है ना। यहाँ पे देखो मेरे पास 5 पेज हैं पहला पेज, नीचे चलेंगे दूसरा पेज, तीसरा पेज। हम आगे पेजेस में काम कर रहे हैं तो हमको ये नहीं पता कि हम यहाँ पे क्या लिख रहे हैं। हम चाहें कि यहाँ पे हमारी हेडर रो आ जाए, ठीक है, इस पेज पे भी हमारी हेडर रो आ जाए, सभी पे यहाँ पे आ जाए, या फिर प्रिंट लेना चाह रहे हैं हम, मैं यहाँ पे कराता हूँ कंट्रोल पी, तो देखो यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू नज़र आ रहा है आपका, है ना। प्रिंट प्रीव्यू में भी आपको यहाँ देखोगे एक ऑफ पाँच, यानी कि पाँच पेज हैं। पहला पेज, नेक्स्ट चलेंगे, यहाँ पे हम क्लिक कराते हैं दूसरे पेज, देखो यहाँ पे हेडर रो नज़र नहीं आ रही, तो इसी प्रकार का आपका प्रिंट आएगा। सिर्फ पहले पेज पे तो आपको हेडर रो मिलेगी, बाकी पेजेस पे हेडर रो नहीं मिलेगी। और हमने ये हेडर रो सभी पेजेस पे चाहिए, तो यहाँ तो पाँच ही पेज हैं, यदि पेज पचास साठ हो गए तो हम कॉपी पेस्ट थोड़ी करते रहेंगे। क्या करेंगे, सिंपल जिस रो को हमने हेडर रो बनाना है उस रो को हम सेलेक्ट करा देंगे। इसको हमने हेडर रो बनाना है, लेआउट में चले जाएंगे, यहाँ से हम देखो रिपीट हेडर रो पे क्लिक करा देंगे, बस हो गया काम। आप जाके देखोगे नीचे रो पे देखो सेकंड पेज पे, थर्ड पेज पे, या फिर हम इसका प्रिंट प्रीव्यू देखें, कीबोर्ड से कंट्रोल एफ टू प्रेस करें, प्रिंट प्रीव्यू नज़र आ जाएगा। प्रिंट प्रीव्यू के अंदर देखो पहला पेज, ये दूसरा है, ये पहला है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा, ये पांचवा, सभी पेजेस पे आपको ये रो नज़र आएगी। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन देखोगे आप नज़र आ रहा है कन्वर्ट टू टेक्स्ट। मैं पहले तो इस table की एक कॉपी बना लेता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ से आके करा देता हूँ पेस्ट। ठीक है, हमको ये तो table चाहिए, लेकिन ये table table नहीं चाहिए, ये हमको table हटानी है, इसको डेटा फॉर्मेट में कराना है, टेक्स्ट फॉर्मेट में लेना है। तो सिंपली table डिलीट नहीं होगी, उसको हमने कन्वर्ट करना पड़ेगा। पहले उसको सेलेक्ट कराएंगे, लेआउट में जाएंगे और यहाँ पे हम करेंगे कन्वर्ट टू टेक्स्ट। जैसे इस पर क्लिक करेंगे देखो ये कुछ पूछता है आपसे, आपने जो table के अंदर जो टेक्स्ट है उसको कैसे कन्वर्ट करना है, एक पैराग्राफ मार्क्स के रूप में कि सभी के बीच में एक पैराग्राफ का मार्क्स पड़ जाए, या फिर सभी के बीच में जहाँ पे कॉलम है वहाँ पे टैब यूज हो जाए, टैब लग जाए। टैब भी मैंने आपको सिखाया है जब हमने पैराग्राफ सिखाया था ना, और टैब को अच्छे से सीखने के लिए वो वीडियो भी ज़रूर देखें। या फिर हमने जितने भी कॉलम है वो टेक्स्ट बन जाए और उसके बीच में कॉलम के डिवाइडर की जगह हमारे पास कोमा आ जाए, तो हम यहाँ पे कोमा सेलेक्ट कर सकते हैं, या अदर कोई सिंबल चाहिए तो अदर कोई सिंबल लगा सकते हैं। हम टैब यूज़ करके देखते हैं, ओके कराएंगे। देखो अब यहाँ से table गायब हो चुकी है और ये हमारा एज ए टेक्स्ट डेटा यहाँ पे आ गया। बीच में हमारा जो गैप है ये एक टैब है इसके अंदर। ऊपर रूलर पे जाके देखो कि जहाँ जहाँ पे हमारे वो कॉलम थे वहाँ वहाँ पे देखो ये टैब का साइन नज़र आ रहा है ना, यहाँ पे ये टैब लगी हुई है। अब देखो क्लिक करते हैं, आप सोचो कि table है, table नहीं है, देखो ऊपर हमारे पास ऑप्शन नहीं आ रहे। इधर क्लिक करता हूँ तो डिज़ाइन और लेआउट नज़र आ रहा है, लेकिन जब हम इस डेटा पे क्लिक कराते हैं तो वो गायब हो जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे table नहीं है। अब ये हमारे पास एज ए टेक्स्ट है, इसको table में कन्वर्ट करना है वापस से, तो पूरे डेटा को हम सेलेक्ट करा देंगे।
सेलेक्ट कराने के बाद आप देखोगे ऊपर अब आपको वो तो ऑप्शन नज़र आ ही नहीं रहा, तो कहाँ से करेंगे, वापस से इंसर्ट में जाएंगे, table, और table के अंदर आपको मिलेगा यहाँ पे convert text to table. Clear, यहाँ पे क्लिक करा दो इसको। यहाँ पे इसने अपने आप काउंट कर लिया कि यहाँ पे कॉलम्स हैं पाँच, एक दो तीन चार पाँच, है ना। बढ़ाना चाहें बढ़ा सकते हैं, उतने ब्लैंक आ जाएंगे। और नंबर ऑफ रो सात है, बिल्कुल सात ही हमारे पास। ओके करा देंगे, लीजिए वापस से table में कन्वर्ट हो गया। या फिर डेटा आपका ऐसे नहीं है, मैं इस डेटा को डिलीट करा देता हूँ, पूरी table को हम यहाँ से डिलीट करा देंगे और डेटा हमने लिखा है कुछ कोमा के अंदर इस प्रकार से ना। फिर से मैं यहाँ पे सेकंड लाइन लिखता हूँ और ऐसे मैं ब्लैंक भी छोड़ देता हूँ, है ना। फिर से हम देखो एक दो तीन चार मैंने कोमा लगा दिए और फिर यहाँ पे मैंने टेक्स्ट लिखा, तीन कोमा हमने खाली छोड़ दिए और फिर हमने लिख के कोमा डाल दिया। तो जितने कोमा है उतने का मतलब कॉलम है। हम इसको अगर पूरे को मैं सेलेक्ट करा के वापस से इंसर्ट के अंदर से और कन्वर्ट टेक्स्ट टू table करूँगा तो कर देगा, देखो बिल्कुल कर देगा। इसने पांच कॉलम काउंट करें क्योंकि चार कोमा है हमारे पास, तो पांच कॉलम बन गए चार कोमा के अकॉर्डिंग। रो एक दो तीन चार रो दिखा रहा है, जितने पैराग्राफ लिए उतनी रो। ओके कराते हैं, लीजिए जो हमने ब्लैंक छोड़े थे कोमा, वहाँ की जगह ब्लैंक सेल आ गए, बाकी डेटा था वहाँ पे डेटा आ गया। तो हम इस प्रकार के डेटा को भी table में कन्वर्ट करा सकते हैं आराम से। क्लियर, इसको मैं डिलीट करा देता हूँ। अब देखो एक ऑप्शन और बचा हमारे पास table के अंदर, Formula. एक्चुअल में Formula तो असली यूज़ तो देखो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के अंदर है, और यदि आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल सीखना चाह रहे हैं, Formula सीखना चाह रहे हैं, तो वो सीरीज़ भी हमारी साथ साथ चली हुई है, आप वो भी ज़रूर देखें। लेकिन यहाँ भी हम कुछ Formula के अच्छे एडवांटेज सीखने वाले हैं। तो एक ब्लैंक रो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ और इधर मैं करवाता हूँ टोटल की रो, और इधर हमने इनका टोटल कराना है। टोटल मार्क्स कितने हैं, कोई भी चीज़ हो सकती है, मार्क्स हो सकते हैं या फिर कोई सैलरी, कोई किसी प्रकार की अमाउंट, उनको हमने टोटल कराना है। ये नंबर आ गए हमारे पास, इनका जोड़ करना है। तो पहले तो मैं बताऊंगा इसके अकॉर्डिंग और फिर मैं बताऊंगा आपको tricks, तो मिस मत करना, लास्ट तक देखना। हमने यहाँ पे जोड़ करना है, मतलब सम कराना है, तो वापस से Formula में जाएंगे और Formula के अंदर देखो यहाँ पे आपको सारे फॉर्मूले मिलेंगे। कौन-कौन से मिलेंगे, यहाँ से हम Formula पेस्ट करा सकते हैं। हमने भाई सम कराना है, हम टॉप से चलते हैं। देखो A B S, A N D, average, count, defined, false, if, int, max, minimum, mod, not और प्रोडक्ट राउंड, बहुत सारे Formula यहाँ भी मौजूद हैं। हमने क्या करवाना है यहाँ पे, हमने सम करवाना है। यहाँ पे किसका सम करवाना है, जहाँ भी Formula लगा रहे हैं उसके अबाउ की वैल्यू का, या उसके लेफ्ट की वैल्यू का, या उसके राइट की वैल्यू का, जहाँ भी इसको वैल्यू मिलेंगी हम वो वैल्यू यहाँ पे दे देंगे। अभी देखो यहाँ करवा रहे हैं तो इसके ऊपर है वैल्यू, तो हमने क्या लिखा, इक्वल टू सम ब्रैकेट के अंदर अबाउ। बस नंबर फॉर्मेट आप चुने ना चुने कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये नंबर फॉर्मेट ऑटोमेटिक उठा लेगा। सीधा हमने इसको ओके करा देना है, बस आ गया सम।
एवरेज निकाल के देखना चाहें तो हम एवरेज निकाल देंगे। उसके लिए सीधा सीधा फंक्शन में जाएंगे और यहाँ पे हम सम की जगह ऐसे भी लिख सकते हैं, है ना। यहाँ से फंक्शन चुनने की ज़रूरत नहीं है, हम मैनुअल भी टाइप कर देंगे एवरेज अबाउ देन ओके, तो एवरेज आ जाएगी। सिंपल तरीका है Formula लगाने का। अब मैं tricks के ज़रिए बताता हूँ। पहले मैं tricks के लिए यहाँ से इसको कॉपी करा लूँ, कंट्रोल सी, और एक table और पेस्ट करा लेते हैं और यहाँ पे कुछ वैल्यू हम चेंज करा दें तो फॉर्मूले में थोड़ा सा मज़ा आएगा सीखने में। क्या चेंज हो गई वैल्यूज़। और उस फॉर्मूले को सीखने के लिए देखो मैं यहाँ पे कुछ और चीज़ आपको करके दिखाता हूँ। पहले देखो हम छोटी सी कैलकुलेशन करते हैं यहाँ पे। उसके लिए कैलकुलेशन के लिए हमने क्या करना होगा, हम यहाँ पे करेंगे कंट्रोल के साथ एफ नाइन की प्रेस कराएंगे तो आप देखोगे करली ब्रैकेट्स लग जाएंगे हमारे पास, है ना। करली ब्रैकेट्स के अंदर हम यहाँ पे करेंगे इक्वल साइन प्रेस, और इक्वल के अंदर हमने क्या करना है, हमने करना है four plus fifty six plus nine plus eight plus ten, इन सभी का जोड़ कराना है और कर देंगे एफ नाइन ओनली प्रेस, तो सभी का टोटल यहाँ पे आ गया। इसी प्रकार हम यहाँ पे सम भी यूज़ करा सकते हैं, एवरेज भी यूज़ करा सकते हैं, मैक्सिमम मिनिमम जो Formula हमने यूज़ करना है हम एफ नाइन और कंट्रोल एफ नाइन की मदद से कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पे हमने सम कराना है इनका, तो उधर फंक्शन में जाने की ज़रूरत नहीं है, यहीं पे हम कंट्रोल के साथ एफ नाइन प्रेस करें, equal sum bracket start A B O V E above and F nine, हो गया सम। अब देखो मैजिक, यहाँ पे हम इसी को यहाँ से कॉपी कराएं कंट्रोल सी और यहाँ पे कर दे कंट्रोल वी, यहाँ भी कर दें कंट्रोल वी, यहाँ भी कर दें कंट्रोल वी। अब कंप्लीट हम करेंगे control A select all, keyboard से करेंगे एफ नाइन, देखो मैजिक। फिर से हम क्या करें, हम यहाँ पे कुछ वैल्यू चेंज करा देते हैं। मैं यहाँ पे मान लीजिए हमने कुछ वैल्यू चेंज करानी पड़ गई ना बीच में, तो हम चेंज करा लेते हैं, कोई बात नहीं है। ये लीजिए चेंज हो गई सारी। फिर से करेंगे कंट्रोल ए एफ नाइन, हो गया मैजिक। इसी प्रकार से आपने जो भी Formula यूज़ करना है आप सिंपली कीबोर्ड से कंट्रोल नाइन प्रेस करें, Formula Apply करें यहाँ पे और एफ नाइन से उसको सबमिट कर दें। तो जब तक हमको इस प्रकार की कोई tricks नहीं पता होती तो हमारा काम काफ़ी मुश्किल हो जाता है, और जैसे हमको ये tricks पता चल जाती है, टिप्स पता चल जाती है, तो हमारा काम बिल्कुल सरल हो जाता है। तो इसी प्रकार की टिप्स, शॉर्टकट्स और आगे के जितने भी tutorial हमारे सीखने के लिए लगातार हमारे साथ बने रहिए। आशा करूंगा video आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे video देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहें। हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा हम दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।